हेलो एब्रीवन वेलकम टू माई यूटूब चैनल इंफाइनाइट ऑनलाइन क्लासेट फ्रेंजिस वीडियो में हम 23 अक्टूबर 2020 के करन्ट सफेयर पर डिसकस करेंगे उनसे लिटे जो भी डिटेल्स हैं फैक्स हैं उन सभी पर बात करेंगे इसलिए पूरा वीडियो आप अब ध्यान से दिखिए लाश्ट में आपसे कोश्टिन भी पूछेंगी जिसका आंसर बताना आपको कमेंट बॉक्स में चले स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला कोश्चन है हाली में अंतर राश्टिया हकलाहट दिवस कब मनाया गया इस कोश्चन का आंसर होगा 22 अक् रुख रुख कर बोला करते हैं उस बीमारी को कहते हैं हकलाहट और इस हकलाहट के प्रति लोगों को जागरुख करने के लिए हर साल 22 अव्टूबर को मनाते हैं अंतर राश्टिया हकलाहट दिवस अगला क्वेश्चन है दिल्ली वा जिला क्रिकेट संग का नया अध्धच किसे बनाये गया तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा रोहन जेटली रोहन जेटली को दिल्लीवा जिला क्रिकेट संग का नया अध्धच बनाये गया है और इसकी घोस्रा की जाएगी नमंबर में नेक्स्ट क्वेस्चन है किस टेलीकाम कंपनी ने महिलाओं को घरेलू हिंसा से बचाने तथा सूचना देने के उद्देश से माई अमबर मोबाइल अप्लीकेशन का सुबारम भी किया है तो इसका आंसर होगा ओडाफोन आइडिया ओडाफोन आइडिया कंपनी ने मिल करके महिलाओं के लिए एक ऐसा अप्लीकेशन लाँच किया है जिसमें महिलाओं की घरेल हुईंसा से उसको बचाया जा सकेगा और उनकी जो सुरक्षा है वो भी की जाएगी समय समय पर सूचना पुलिस को मिलती रहेगी उनके उनसे इलिटेट जो भी प्राब्लम से उनकी इसलिए ओडा फोन आइडिया ने मिल करके माई अमबर मोबाइल अप्लिगेशन का सुभारम किया है अगला क्वेश्चन आता है हमारा दिल्ली कैपिटल्स के पल्ले बाज शिखर धवन आईपियल के इतिहास में लगातार कितने सतक बनाने का एक नया रिकार्ड बनाया है तो इसका आंसर होगा दो सतक सिखर धवन ने दो सतक बना करके आईपियल के इतिहास में एक नया रिकार्ड दरजीय है और यह किसने क्या है सिखर धवन ने दिल्ली कैपिटल्स के पल्ले बाजु हैं सिखर धवन इन्होंने आईपियल में एक नया इतिहास रचा है और दो सतक बनाये हैं इन्होंने दो सतक बना दिया है और इसी के साथ इन्होंने एक नया रिकार्ड भी दर्ज किया है अमारा अगला कुश्चन आता है हाल ही में OECD की रिपोर्ट के अंसार कौन सा देर सीज पर रहा है तो इसका आंसर होगा चीन अभी OECD ने एक नई रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट में ये बताया है कि जितना भी दुनिया भर में देश है उनसमें जो सर्वे किया गया है उसमें चीन देश सबसे एक नमबर पर है अगर हम बात करें OECD की तो इसकी फुल फार्म है Organization for Economic Co-Organization Department यही इसकी फुल फार्म है और ये करता क्या है कि इसमें जो सर्वे होता है कि पूरे बिस्त के जो जितने भी देश हैं उनमें प्रवासी लोग कितने हैं मतलब उस देश के नागरी कितने हैं और प्रवासी चीन में सबसे ज़्यादा प्रवासी लोग निवास करते हैं और उसके बाद आता है अपना देश भारत देश अगला क्वेश्चन है भारत का पहला राजी कौन सा बना है जहां आत्म निर्भर भारत प्रसिच्छण केंद्र खोला गया है इसका आंसर होगा मद्य अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की इसकी राजधानी है भोपाल और यहां के गवर्नर है आनंदी बेन सीम है सिवराज सिंह चोहान अच्छा बात करते हैं मध्य प्रदेश की तो इससे लेटे जो भी करण सफियर है उनको वी एक बार देख लेते हैं मद्य प्रदेश में कुचल स्रमिकों के लिए रोजगार सेतु का सुभारम किया गया था मद्य प्रदेश में ही जीवन सकती योजना का सुभारम किया था और मद्य प्रदेश के उमरिया डेश्टिक में बुजुर्गों के लिए संकल्प योजना का सुभारम किया था मद्य पुलिस के ने इस पंदन योजना का सुभारं किया था और F.I.R. आपके दौर ये भी मद्य पुलिस नहीं सुरु की थी और आस-पास नामक पहल मद्य पुलिस में ही सुरु की गई थी तो ये सारे करंट साफेर जो मद्य पुलिस से लेटेड है और मोस्ट भारत ने किस देश के साथ आभासी बिजनेस फोरम इस्थापित करने का आदेश दिया है इसका आंसर होगा बियतनाम भारत इसने अभी बियतनाम के साथ में आभासी बिजनेस फोरम इस्थापित करने का आदेश दिया है अगर यहां बात करें बियतनाम की तो बियतनाम की जो कैपिटल है हनोई और नाकी करंसी है बियतनामी डोंग नेक्ट कोश्चन है हाल ही में पुलिस इसमरण दिवस कब मनाया गया इसका आंसर होगा 21 अक्टूबर 21 अक्टूबर को मनाते हैं पुलिस संस्मरण दिवस इसमें क्या होता है कि जितने भी बहादूर पुलिस है अपनी duty पर सहीद हो गये है उन सभी को याद करके उनको समान देने के लिए उनका गवरो बढ़ाने के लिए हर जाल 21 अक्टूबर को मनाते हैं पुलिस इस मरण दिवस अगला क्वेश्चन है हाल ही में भारत के कौन से राजी में मास्क का मूली निधार्ड किया गया है इसका आंसर होगा महराष्ट महराष्ट पूरे भारत का पहला और एक मात्र राजी है जहां पर मास्क के मूल्यों का निधारड किया गया है और ये भी हाल ही में किया गया है तो इसलिए हम महराष्ट से लिटे जो भी करण से उन पर भी डिसकस करते हैं आगर हम बात करते हैं महाराश्ट की, इसका गठन हुआ था एक मई उन्नीस सो साथ इसबी को महाराश्ट की राज़ानी है मौंबई या के सीम है उधाव ठाकरे गवर्नर है भगषिंग कोशियारी अगर हम बात करते हैं महाराश्ट के लोग सभा सीट की तो वो है 48 यानि 48 राजी सभा सीट है 19 और बिधान सभा सीट है 78 यानि 78 महाराष्ट का राज्किये पसू है गिलहरी महाराष्ट का राज्किये पक्षी है हरा कबूतर महाराष्ट का राज्किये फूल है जडूल का फूल और महाराष्ट का राज्किये पेड है आम का पेड यह इतने सारे महाराष्ट के राज्किये चिन है यानि राज्किये प्रती अब हम बात करते हैं महाराष्ट के राष्टिये पार्क पर यानि नेस्नल पार्क पर तो महाराष्ट में है चंदवली नेस्नल पार्क गूगामल नेस्नल पार्क नवे गाउन नेस्नल पार्क तडववा नेस्नल पार्क और संजय गांधी नेस्नल पार्क और अभी हाल ही में Air20 app महाराष्ट की राजानी मुंबई में लौंच किया गया था और महाराष्ट में ही खादी ग्रामो उद्योग आयोग द्वारा महाराष्ट में नीरा ताउगूल उत्पादन की परियोजना का सुभारम किया गया था अगर हम बात करें महराश्त के राश्ट के यह तो वो है गुडरी पावडा और गडइश चतुर्थी यह दोनों वहां के राश्ट के और फेवस्ज देappelle यह सारी बातें थी महराश्त से लिटेट जिस पर हमने डिस्कस किया और यह था आज सबी current supplier उनसे related details facts मैंने सब कुछ आपको clearly बता दिया है आपके जो भी doubts से वो हमारे comment box में पूछ सकते हैं आप हम आपसे पूछते हैं आज का सवाल जिसका answer बताना आपको comment box में हमारा आज का सवाल है हाल ही में किस राज में हीं की खेती का सुभारम किया गया है इस question के चार options हैं सही option जुनके आपको comment box में बताना है और answer से later जो भी चीज़े आपको पता है वो सारी चीज़े detail के साथ महां पर लिखनी है यह थे आज के सभी current supplier अब हम मिलते हैं next day next topic के साथ